Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर एट, विषय गणित कक्षा नौ, हमारी तिथि तेईस जुलाई के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट में हमें पढ़ना है रेखा, रेखाखंड और किरण के बारे में, ठीक है। तो वैसे तो हम इस, इसका पता ही तो बचपन से ही हम थर्ड फोर्थ क्लास से ये चीज़ें पढ़ते आ रहे हैं, बट कुछ चीज़ें हैं, कुछ एंगल्स वगैरह हैं, किरण कोण वगैरह हैं जो हमें रिवाइज करने हैं। एक बार फटाफट से रिवाइज करते हैं, उसके बाद क्वेश्चन पे आते हैं। तो रेखा क्या होता है, देखो साधारण शब्दों में सरल रेखा बिंदुओं से मिलकर बना एक सीधा रास्ता है जिसका कोई अंत बिंदु नहीं है। मतलब रेखा क्या है, दोनों तरफ ये क्या है, अनंत है, इस तरफ भी कहाँ खत्म है और इस तरफ भी कहाँ खत्म है इसका कुछ पता नहीं है, चलती ही रहती है। ये क्या है, रेखा है। रेखा को उस पर स्थित किन्हीं दो बिंदुओं के द्वारा नामित किया जा सकता है, ठीक है। मतलब अब इस इतनी रेखा कहीं खत्म तो होती नहीं है, तो पॉइंट कहाँ पे लिखें, तो इस पॉइंट ये वहां पे कहीं पर भी क्या ले लेते हैं, दो पॉइंट्स ले लेते हैं, जैसे ए बी ले लिया और इन्हीं को हम क्या करते हैं, इस जो इस लाइन है, जो ये रेखा है, इसको ए बी से ही हम दर्शाते हैं, ठीक है। वैसे ए बी अंत नहीं है, ए बी के बाद बहुत कुछ है लेकिन अंत है ही नहीं, तो किसी ना किसी नाम से तो बोलेंगे ना इस लाइन को, तो इस लाइन को हमने नाम दिया ए बी, ठीक है। और इस रेखा को नाम देने के लिए ऊपर हमने क्या बनाया, रेखा का चिन्ह बनाया है ना, जैसे ये है रेखा का चिन्ह, कौन कौन सी रेखा है, ए बी रेखा, उसके ऊपर हमने रेखा का चिन्ह बना दिया, ठीक है। आगे है रेखाखंड। रेखाखंड रेखा का वह भाग है जिसके दोनों ओर अंत बिंदु निश्चित हैं, ठीक है। अंत बिंदु मतलब इसका कहाँ ये एक अंत हो जाती है, इसको मापा जा सकता है। अब देखो ये तो अनंत है, ठीक है, कहाँ खत्म हो रही है कुछ पता ही नहीं है, तो ये इसको माप नहीं सकते, लेकिन इसका दोनों तरफ अंत बिंदु है, तो इसको भी हम क्या कर सकते हैं, आसानी से माप सकते हैं। इसके दोनों अंत बिंदु हैं जिनको मान लीजिए हमने नाम दिया है ए बी, तो रेखाखंड को इसके दोनों अंत बिंदुओं द्वारा नामित किया गया है। तो ए बी को हम कैसे दर्शाएंगे, जो ए बी है वो क्या है, एक रेखाखंड है, तो सिर्फ एक सीधी रेखा से इसको दर्शाना है, इसकी तरह यहाँ पे ये एरो नहीं बनाने, ठीक है, समझ में आ गया। आप देखो उसके बाद आता है किरण। किरण क्या है, रेखा का वह भाग है, ये भी रेखा का भाग है। मान लो इस रेखा में से ये मैंने काट दिया तो इसको तो माप सकते हैं ना इतने हिस्से को, तो ये किसके अंदर आ जाएगा, रेखाखंड के अंदर आ जाएगा, ठीक है। अब किरण क्या होता है, किरण रेखा का वह भाग है जिसका एक अंत बिंदु है किंतु दूसरी दिशा में यह अनंत है, ठीक है। ये क्या है, एक अंत, यहाँ पे तो अंत बिंदु है लेकिन दूसरी दिशा में ये कहाँ पे खत्म होगा हमें पता ही नहीं, तो इसको भी नहीं माप सकते ना, यहाँ से मापना तो शुरू कर लेंगे लेकिन खत्म कहाँ पे करेंगे ये तो पता ही नहीं, तो इसको भी नहीं माप सकते, ठीक है। तो इसका जो शुरुआत वाला जहाँ से बिंदु को हमने स्टार्ट किया है, ठीक है, किरण जो किरण को नामित करने में उसके अंत बिंदु को पहले लेते हैं, तो पहले हम ए से शुरुआत करेंगे इसकी लिखना, और बी का पता नहीं कहाँ तक गया है, तो इसको कैसे दर्शाएंगे इस तरीके से, ठीक है, कि ए तो बिंदु है लेकिन बी अनंत है। ये क्या हो जाती है, किरण हो जाती है। क्लियर। चलिए उसके बाद चलते हैं, नीचे दी गई आकृतियों को देखें, उन्हें रेखा, रेखाखंड या किरण के रूप में पहचाने और नामांकित नामांकित करिए। तो बताइए इसमें से रेखा, रेखाखंड और किरण कौन सी है? ये क्या है? एक तरफ तो अंत बिंदु है लेकिन दूसरी तरफ चली जा रही है, कोई अंत नहीं है दूसरी तरफ, ठीक है। तो क्या है ये? ये क्या हो जाएगी? किरण हो जाएगी। क्या हो जाएगी? किरण, ठीक है। इसको इसने बोला नामांकित करें, नाम भी देना है, कैसे दूं नाम? नाम तो इसका पी के हुआ है। और किस तरीके से दर्शाते हैं? एक तरफ कुछ नहीं, दूसरी तरफ ये एरो लगाना है। ये क्या हो गया? पी क्यू किरण हो गई, ठीक है। अगला क्या है? इसके तो दोनों बिंदु अंत है, यहाँ पे एक्स और वाई दोनों तरफ से बंद है, ये इसको मापा जा सकता है। क्या है ये? रेखाखंड। क्या है ये? रेखाखंड। कैसे दर्शाएं इसको? एक्स वाई के ऊपर क्या लगा दूं मैं? सिर्फ सीधी रेखा लगा दूं, ठीक है। अगला बताओ, दोनों तरफ से चले जा रही है, अनंत है ये, खत्म नहीं हो रही है, तो ये क्या है? ये रेखा है ये। और कैसे दर्शाएंगे? एम एन रेखा है और दोनों तरफ एरो बनाने पड़ेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एक क्वेश्चन, तो यही था सिर्फ पहला प्रश्न, ठीक है। अब चलो आगे बढ़े, इसको हटा देती हूँ, मैं रफ कर देती हूँ, समझ में आ गया, बिल्कुल सिंपल सा है, कुछ नहीं करना। चलिए अब अब हमें क्या करना है, आइए अब हम कोणों और उनके कुछ गुणों की पुनरावर्ती करें। रिवाइज करना है कोणों को, ठीक है, कि जो कौन से कौन से होते थे, क्या उनके नाम होते थे, ठीक है, वो सारी चीज़ें। तो देखो कोण क्या होता है, सबसे पहले एक कोण एक बिंदु पर मिलने वाली दो किरणों या फिर रेखाखंड द्वारा बनाई गई आकृति है। दो किरण है, जैसे एक किरण यहाँ से ये है और इसी बिंदु से दूसरी किरण बनती है यहाँ से ये है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इसके जो इन दोनों के बीच में जो ये दूरी है ये क्या है, कोण है, ठीक है। इनके बीच का ये क्या है, यहाँ पे कोण है, ठीक है, कि झुकाव कितना है इनका एक दूसरे के बीच में, ये क्या है आपका कोण। क्लियर। अब देखिए कौन से कौन से कोण होते हैं। एक कोण एक बिंदु पर मिलने वाली, ये तो हमें कर लिया है। आगे देखो, जब दो रेखाएं रेखाखंड एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करती हैं, मतलब आपस में काटती हैं दो रेखाएं, तब इस प्रकार बने कोण कुछ विशेष गुण रखते हैं। इसमें क्या होता है, कई सारे गुण होते हैं, उनको हम फिगर नंबर एक है पहले इससे समझते हैं। ये वाली फिगर है, आपको इसको ध्यान से देखना है। इस फिगर में जो एंगल एक है वो तीन के बराबर है, कोण एक, ये है कोण एक और तीन, ये है कोण तीन। तो ये कोण और ये कोण बराबर हैं। क्यों बराबर है? इनको हम बोलते हैं शीर्षाभिमुख कोण, जो बिल्कुल एक दूसरे के सामने हो इनको बोलते हैं शीर्षाभिमुख कोण, और ये बराबर होते हैं। अब आप कहोगे तो दो और चार भी तो हैं, तो बिल्कुल हैं, दो और चार भी आपस में बराबर हैं, और ये भी क्या है, शीर्षाभिमुख कोण। ये बहुत ज़रूरी है, कोण आपको याद ज़रूर करने हैं। पूरा चैप्टर इन्हीं के आधार पर है, पूरे चैप्टर में शुरू से लेकर लास्ट एक्सरसाइज तक आपको यही सारी चीज़ें करनी है कि कौन सा कोण में आ, कौन सा क्या लगा है, कौन सा कोण किस वजह से बराबर है, यही लिखना है आपको, ठीक है। तो ये बहुत अच्छे से आपको रिवाइज कर लेना है। चलिए आगे है एंगल एक, मतलब कोण एक और कोण दो क्या है, 180।
एंगल एक, ये क्या है एक और ये क्या है दो। तो कोण एक और दो को मिला के अब हमें पता है जो सीधी रेखा इस पे कौन सा कोण बनता है, 180 डिग्री का कोण बनता है। मतलब एक और दो मिला के क्या बनता है, 180 डिग्री, सरल रेखा युग्म जो होता है, ठीक है। तो इस प्रकार जो एक और दो है ये 180 होंगे। उसके बाद जो बचते हैं यहाँ पे दो और तीन, दो और तीन, ठीक है, और यहाँ से तीन और चार, इधर से ये तीन और चार और इधर से चार और एक, ये भी तो वही है ना, सरल रेखा युग्म है, ये भी 180 होगा, ठीक है, और ये भी 180 होगा, ये भी 180 होगा और ये भी 180 होगा, ठीक है, क्योंकि सब क्या है, इस यहाँ पर ये सीधी रेखा है और इस यहाँ पर ये भी सीधी रेखा है, तो इस तरीके से क्लियर हो गया ये। अब यहाँ पर देखो, जब दो समानांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा द्वारा प्रतिच्छेद किया जाता है, इससे कई प्रकार के कोण निर्मित होते हैं। अब देखो तिर्यक रेखा क्या होती है, दो समानांतर रेखाएं जो आपस में कभी नहीं मिलती है, जैसे कि ये है, ठीक है, इसको क्या होता है, एक तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद करती है, इन दोनों को एक जो रेखा काटती है उसको हम बोलते हैं तिर्यक रेखा। इन दोनों को जो तिर्यक रेखा काटती है, ठीक है, जो प्रतिच्छेद करती है वो होती है तिर्यक रेखा, ठीक है। तो इससे कई प्रकार के कोण और नए बनते हैं, इसके अलावा और भी नए कोण बनते हैं इसमें। तो इनमें कुछ दिलचस्प संबंध होते हैं, तो इस फिगर से हम समझेंगे, ठीक है। एल और एम क्या है, दो समानांतर रेखाएं हैं, तो कोणों का प्रकार और उनके में क्या संबंध है वो हम पढ़ते हैं। पहला है संगत कोण युग्म बराबर है। संगत कोण कौन से होते हैं, अब जैसे यहाँ पे एक है और यहीं से ऊपर लिया, ऊपर वाला लिया है ना, तो नीचे से भी ऊपर वाला ही लेना है पांच। तो एक और पांच क्या है, संगत युग्म कोण, ये क्या है, बराबर है, एक पांच के बराबर है, ठीक है, और दो छह के बराबर है, दो छह के बराबर। अब आप कहोगे सिर्फ ऊपर वाले नहीं, नीचे वाले भी, नीचे वाला नीचे वाले से बराबर है, ठीक है, चार वाला आठ के बराबर है और तीन वाला सात के बराबर है। किस वजह से बराबर है, संगत युग्म, संगत कोण युग्म से, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। संगत कोण युग्म में क्या आ जाएगा, ऊपर वाला ऊपर वाले से बराबर है, नीचे वाला नीचे वाले से बराबर है, ठीक है। आगे है अनंत एकांतर कोण युग्म बराबर है, एकांतर कोण युग्म बराबर है, मतलब एकांतर में क्या आ जाएंगे, तीन और पांच, मतलब ये आपकी रेखा है तो इधर वाला और इधर से इधर वाला, ठीक है, ये क्या होंगे, बराबर होंगे। तीन जो है वो पांच के बराबर है, चार जो है वो छह के बराबर है, ठीक है ना, ये क्या है, एकांतर कोण युग्म। आगे है बाहरी एकांतर कोण युग्म। बाहरी में मतलब जो बाहर वाले हैं, एक अब आपने ये तीन अंदर वाले तो कर लिए थे, अब मान लो मैं ऊपर वाला ले लूँ तो, तो ऊपर वाले में भी एक इधर है तो दूसरा इधर ही लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे नीचे था तो ऊपर लिया था, वहां पे ऊपर है तो नीचे वाला लो, अब सात लो, ठीक है ना। तो एक सात के बराबर है और दो आपका यहाँ पे आठ के बराबर है, ठीक है, एक इस रेखा के इधर दूसरा इधर, ये क्या होते हैं, एकांतर युग्म कोण, ठीक है, कोण युग्म बाहरी वाला और एक होता है अंक एक अंत वाला, ठीक है, अंदर वाला।
उसके बाद तिर्यक छेदी रेखा द्वारा एक ही और बने अंत कोण युगम संपूरक होते हैं। तिर्यक रेखा क्या है ये? इनके द्वारा एक ही एक ही तरफ़ जो कोण बने, जैसे तीन और छह हैं, अंदर वाले जो हैं, तीन और छह हैं, इनका जो युगम होगा वो क्या होगा? 180। तीन और छह का क्या होगा? 180। इसी तरीके से चार और पाँच का भी क्या होगा? 180। अंदर वाले ही लेने, इन रेखा के अंदर तो सिर्फ़ यही आ रहे हैं ना, तो इनका क्या होता है? 180 होता है। ठीक है, ये ध्यान रखने सारे कोण बहुत जरूरी हैं। चलिए आगे देखते हैं बच्चों, स्वयं करके देखिए। अब जो आपका प्रश्न नंबर दो है, प्रश्न नंबर दो में आपको क्या करना है, दी गई फिगर तीन में जो ये आपको फिगर दी है, इसके अंदर जो एल है, एल है और एम है, ये क्या है यहाँ पे समानांतर है। ठीक है, जो एन है यहाँ पे, ये जो है रेखा, ये क्या है? तिर्यक रेखा है जो दोनों को काटती है। तो यदि आपको एक कोण दिया हुआ है, ये वाला कोण दिया हुआ है 115, ठीक है, ये कोण 115 है, तो निम्न कोणों का माप ज्ञात कीजिए और प्रयुक्त कोण संबंध का उल्लेख कीजिए। जो एंगल दो, कोण तीन, कोण पाँच और कोण आठ, ये चारों आपको निकालने हैं। ठीक है, ये चारों आपको निकालने हैं और ये भी बताना है कि ये किसके बराबर है और क्यों है, मतलब कौन सी आपने, कौन सा संबंध आपने प्रयोग किया है, एकांतर युगम वाला या फिर संपूरक वाला। ठीक है, इस तरीके से कौन सा आपने संबंध उठाया है वो भी हमें करके दिखाना है। तो चलिए शुरू करते हैं, सिर्फ एक यही क्वेश्चन है। तो इसका पहले हमें क्या निकालना है, एंगल दो, ठीक है, कोण दो निकालना है। तो कोण दो कैसे निकालेंगे, देखो इस तरीके से निकाल सकती हूँ मैं, कोण दो निकालना है तो एंगल एक और दो, ठीक है, इनको मिला के कोण एक और दो को मिला के एक सौ अस्सी के बराबर होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये क्या है, सीधी रेखा, और सीधी रेखा पे ये क्या बनेगा, सरल रेखा युगम बनेगा, तो 180 आएगा जो अभी ऊपर पड़ा था। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो एंगल एक है, जो कोण एक है प्लस दो है, उन दोनों को मिला के 180 के बराबर होगा, क्यों, सरल रेखा युगम। तो ये लिखना था संबंध, वो भी हमने लिख दिया, और जो एंगल कोण है जो हमारा दो, वो भी हम निकाल लेंगे। अब एक तो हमें क्वेश्चन में ही दे रखा है 115 है, तो दो आराम से निकल जाएगा, 115 को उधर ले जाओ, 180 माइनस एक सौ पंद्रह कितना हो गया, पैंसठ हो गया, तो कोण दो कितना हो गया, पैंसठ हो गया। तो क्या करना था, बस कोण निकालना था और किस कारण आपने कौन सा युगम लिया है वो लिखना था, संबंध क्या है वो लिखना था, तो दोनों चीजें हमने कर ली हैं। ठीक है, हो गया फर्स्ट। दूसरा है आपको तीन निकालना है। देखो दूसरे में क्या करना है, आपको तीन निकालना है। तीन कैसे निकालोगे, ये रहा तीन, जो तीन है वो एक के बराबर है, शीर्षाभिमुख कोण है, है ना, तो जो एक है, एक एक सौ पंद्रह है, तो तीन भी क्या हो जाएगा, एक सौ पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, तो दूसरे पार्ट में लिख लो फटाफट से, क्या कोण तीन कोण एक के बराबर होगा, जो कि क्या है एक सौ पंद्रह, तीन भी क्या हो जाएगा एक सौ पंद्रह के बराबर, क्यों होगा, शीर्षाभिमुख कोण। ठीक है, अब चलो तीसरे पार्ट पे, तीसरा है हमारा पांच, कोण पांच आपको निकालना है। जो कोण पांच है वो कोण एक के बराबर है, क्यों बराबर है? अभी हमने कौन सा युग्म किया था यहाँ पे देखो, अभी हमने क्या किया था? संगत कोण युग्म किया था ना, कि जो एक है वो यहाँ पाँच के बराबर है। ये वही वाला तो है, जो ये वाला है ये किसके बराबर है? पाँच के बराबर है। बस ये साइड में बना रखे है, वो ऊपर नीचे बना रखे थे, ठीक है। तो जो एंगल एक है वो कितना है? कोण एक तो हमारा 115 है, तो पाँच भी एक ही के बराबर होगा, 115 ही होगा। लेकिन किस कारण? बस ये अलग है अब की बार, संगत कोण युग्म के कारण, ठीक है। किसके कारण? संगत कोण युग्म के कारण, ठीक है। अब देखो चौथा है आपका रूट आठ, सॉरी रूट कह रही हूँ, कोण आठ। कोण आठ कैसे निकालेंगे? आठ किसके बराबर होगा बताओ? आठ किसके बराबर होगा? अब मैं पाँच निकाल चुकी हूँ, तो कोण पाँच और कोण आठ मिला के एक सौ अस्सी नहीं बन जाएगा? क्यों? क्योंकि ये सीधी रेखा है, सीधी रेखा पे कौन सा बनता है? सरल रेखा युग्म 180 डिग्री बनता है। तो पाँच जमा में आठ क्या हो जाएगा? और कितना हो जाएगा? 180 हो जाएगा। तो कर लीजिए 180। तो यहाँ पे रूट कोण पाँच और कोण आठ एक सौ अस्सी हो गया। ये हमें दे रखा है 115, हमने अभी निकाला था, आठ हमें निकालना है कोण, तो आठ क्या हो, ये 115 उधर चला जाएगा, कितना हो जाएगा? पैंसठ हो जाएगा। किससे हुआ ये? सरल रेखा युग्म से हुआ, ठीक है। तो ये हमारे जो चारों पार्ट है कंप्लीट हो जाते हैं। यहाँ पे हमारी वर्कशीट कंप्लीट हो जाती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई है। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.